एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं टाटा पावर स्टॉक के बारे में। टेक्निकली अभी भी इस स्टॉक के अंदर वो स्ट्रेंथ नहीं दिख रहा है जो स्ट्रेंथ देखने की चाहत है, जिससे कि स्टॉक का प्राइस लगभग 270 तक जाने का दमखम रखे। ओवरऑल ये कंपनी का मार्केट कैप लगभग पचहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास का है और इस समय 232 के प्राइस पे चल रहा है। फंडामेंटली इस स्टॉक को मल्टीबैगर का दो मुख्य वजह हैं जो लोगों को होप दिलाता है इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने का। पहला तो इलेक्ट्रिक चार्जिंग सॉल्यूशन और दूसरा रिन्यूएबल एनर्जी। इस स्टॉक में हमने देखा कि 232 का जो रेजिस्टेंस है उसको क्रॉस करते हुए नहीं दिख रही है, अभी भी 230-31 के आसपास ट्रेड करते हुए दिख रहा है। एक बार 232 के ऊपर दो दिन कंटिन्यूअस क्लोजिंग अगर दिख जाए डेली बेसिस पे तो श्योरली इस स्टॉक में 270 तक के टारगेट आपको आसानी से दिखेंगे। एमडी का एक बड़ा बयान इस स्टॉक को लेकर के आते हुए दिखा कि बिजली के डिमांड में काफ़ी बढ़त होते हुए दिख रहा है। जिस प्रकार से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात चल रही है, वो चाहे रेलवे का हो या व्हीकल का, ओवरऑल इलेक्ट्रिक डिमांड काफ़ी बढ़ते हुए दिख रहे हैं। इस समय 190 गीगावाट के आसपास का है, वो लगभग 220 गीगावाट तक जाने का with in a year target रखा गया है। लेकिन इसके साथ ही जो कोल माइनिंग है, कोल का जो इंटरनेशनल प्राइस है, क्योंकि आपको पता ही है कि कोल और गैस लगभग मैक्सिमम 30 परसेंट के आसपास का जो इंपोर्ट है वो रसिया से ही होता है, जिसके कारण काफ़ी प्राइस में इंक्रीजमेंट हुआ है। लेकिन उसके साथ ही अभी भी डोमेस्टिक कोल का प्राइस फ्लैट ही ट्रेड होते दिख रहा है। और सबसे बड़ी बात कि इंडोनेशिया की सबसे बड़ी कंपनी में, बिगेस्ट कोल माइनिंग कंपनी में लगभग 30 परसेंट के आसपास का हिस्सेदारी टाटा पावर ओन करती है। तो ओवरऑल शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत इंपैक्ट आते हुए दिख सकता है। लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव इस स्टॉक को लेकर के बहुत ही बुलिश है, जहां 215-18 के स्टॉप लॉस को लगा करके 275-80 का short term target within 15 days के लिए और लॉन्ग टर्म टारगेट इस स्टॉक में विद इन टू ईयर 600 प्लस का श्योरली आपको देखने को मिलने वाला है।